हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि जो रैखिक समीकरण का प्रश्न होता है, इसे हल कैसे किया जाता है। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है एक्स बटा वाई का मान है छः बटा पाँच। तो आपको देखिए इस प्रश्न को यह मान को रख करके हल करना है। यानी देखिए एक्स का जो मान है वह है छः और वाई का मान है पाँच। यानी देखिए जहाँ जहाँ पर एक्स है वहाँ वहाँ पर छः रखेंगे और जहाँ जहाँ पर वाई है वहाँ वहाँ पर पाँच को रखेंगे। जैसे देखिए यहाँ पर एक्स का स्क्वायर है, यहाँ पर देखिए एक्स का मान है छः, तो यहाँ पर लिखेंगे छः का स्क्वायर को। इसी तरह से देखिए यहाँ पर प्लस में है फोर एक्स, तो देखिए चार को लिखेंगे। एक्स जो होता है वह होता है गुना में, तो देखिए हम लोग गुना में एक्स का मान को लिखेंगे। इसके बाद देखिए अंत में यहाँ पर प्लस में है तीन, इसके बटा में अब हम लोग लिखेंगे y का भी मान को। देखिए यहाँ पर y का स्क्वायर है, यहाँ पर y का मान पाँच है, तो यह हो जाएगा पाँच का स्क्वायर। इसी तरह से देखिए यहाँ पर थ्री वाई है, तो तीन को लिखेंगे। Y जो होता है वह होता है गुना में, y का मान पाँच है तो यहाँ पर लिखेंगे पाँच को। अंत में देखिए प्लस में यहाँ पर है दो। अब देखिए यहाँ पर जो आया है इसको आपको हल करना है। देखिए यहाँ पर छः का स्क्वायर है, छः का स्क्वायर होता है छत्तीस। बाकी देखिए यहाँ पर चार से गुना छः में करें तो यह हो जाएगा चौबीस और यहाँ पर देखिए प्लस में है तीन। इसी तरह से यहाँ पर देखिए पाँच का स्क्वायर, देखिए पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, तीन से गुना पाँच में करें तो यह हो जाएगा पंद्रह और यहाँ पर प्लस में है दो। यहाँ पर देखिए जो भी संख्या है इसको हम लोग आपस में जोड़ेंगे, यानी तीन और चार को जोड़े यह होगा सात, सात और छः को जोड़े यह होगा तेरह का तीन, एक हो जाएगा हासिल। दो और तीन को जोड़े यह होगा पाँच, एक था हासिल तो यह हो जाएगा छः। दो और पाँच को जोड़े यह होगा सात, सात और पाँच को जोड़े यह होगा बारह का दो, एक हो जाएगा हासिल। एक और दो को जोड़े यह होगा तीन, एक था हासिल तो यह हो जाएगा चार। देखिए यहाँ पर जो संख्या आया है यह दोनों संख्या तीन से कटेगा। तीन से तिरसठ को काटे यह कट जाएगा इक्कीस बार में। तीन से बयालीस को काटे यह कट जाएगा चौदह बार में। अब देखिए यहाँ पर जो संख्या है यह कोई भी संख्या से नहीं कटेगा, यानी देखिए इस प्रश्न को हल करें तो इसका आंसर आ जाएगा इक्कीस बट्टा चौदह। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो इस तरह का रैखिक समीकरण का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है।